तो इससे पिछली वीडियो में हमने format string vulnerability की मदद से आर्बिट्री रीड समझा था। इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कैसे हम format string vulnerability की मदद से आर्बिट्री राइट कर सकते हैं। अब ये जो आर्बिट्री राइट है format string की मदद से, ये ज्यादा रीड से अलग नहीं होता, कुछ माइनर चेंजेस ही होते हैं, लेकिन आर्बिट्री राइट को समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आगे format string vulnerabilities के जितने भी अटैक पड़ोगे उसमें कहीं ना कहीं आपको आर्बिट्री राइट काम आएगा। तो इस वीडियो को समझने से आपको आगे की जितनी वीडियोस हैं वो आसानी से क्लियर हो जाएंगी, तो इसको समझना बहुत जरूरी है। और इस वीडियो में मैं जो भी बाइनरी यूज करूंगा वो आपको मेरे GITHUB पे मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो उसकी प्रैक्टिस आपको जरूर करनी है।
तो हम लोगों को यहाँ पे एक बाइनरी मिल रखी है एफ एम टी राइट, जो कि एक S U I D based binary है। हम लोगों का टास्क है बाइनरी को एक्सप्लॉइट करके फ्लैग डॉट टी एक्स टी के अंदर का कंटेंट पढ़ना। इस चैलेंज के अंदर हमारे को शेल नहीं मिलेगा, हमारे को बस फ्लैग डॉट टी एक्स टी के अंदर का जो कंटेंट है, फ्लैग है, उसको पढ़ना है और कैट की मदद से नहीं, बाइनरी को एक्सप्लॉइट करके। तो यहाँ पे हम रन करते हैं, सबसे पहले बाइनरी की वर्किंग देख लेते हैं। एंटर स्ट्रिंग, हमारे को स्ट्रिंग कह रही है तो ए ए ए ए, और उसके बाद यहाँ पे आता है you entered, जो हम एंटर कर रहा है वो रिफ्लेक्ट हो रहा है। उसके बाद ये कह रहा है value of target is zero. अब यहाँ पे चेक सेक करके परमिशन देख लेते हैं इसकी, चेक सेक और F M T write. Canary enabled है, इसका मतलब बफर ओवरफ्लो अटैक करने में बहुत मुश्किल होगी। एन एक्स की अगर हम बात करें तो वो भी अनेबल्ड है, यानी कि शेल कोड का हम यूज़ नहीं ले सकते। और पी आई ई डिसेबल्ड है, इसका मतलब हम जो एड्रेसेज हैं उनका यूज़ ले सकते हैं, वो बदलेंगे नहीं जो बाइनरी के अंदर के एड्रेसेज हैं। तो यहाँ पे जी डी बी के अंदर खोल लेते हैं हम अपनी बाइनरी को, इन्फो फंक्शंस। हमारे काम का एक ही यूजर डिफाइंड फंक्शन है जो कि है मेन, तो इसको डिसअसेंबल करके हम देख लेते हैं कि मेन का कोड क्या है। मीडियम लेवल का कोड है, मतलब ज़्यादा ज़्यादा भी कोड नहीं है और कम भी कोड नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले एक प्रिंट एफ होता है, नॉर्मल सा जो प्रिंट हो रहा है एंटर स्ट्रिंग वाला। उसके बाद हमारे से स्कैन एफ से इनपुट लिया जाता है हमारे से। उसके बाद print F, print F, print F जो प्रिंट हो रही है चीज़ें, वो वैल्यू ऑफ टारगेट और वो सब प्रिंट हो रहा है ना कि आपने क्या डाला है वो सब। उसके बाद हम नीचे आते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक कंपेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो यहाँ पे एक वैल्यू कंपेयर हो रही है, ई एक्स को कंपेयर करा जा रहा है थ्री से। ई एक्स के अंदर अगर हम देखें क्या है, तो ई एक्स के अंदर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक टारगेट नाम का वेरिएबल है, एक टारगेट नाम का वेरिएबल है, उसकी वैल्यू ई एक्स के अंदर डाली जा रही है, ठीक है। और उसका ये एड्रेस है टारगेट का, जो हम देख रहे थे कि टारगेट की वैल्यू बता रहा था, टारगेट की वैल्यू जीरो है जो हमारे को आउटपुट में दिख रहा था, तो ये उसकी वैल्यू यहाँ पे ई एक्स के अंदर डालता है और उसको कंपेयर करता है थ्री से। अगर वो इक्वल नहीं होते, ठीक है, वो थ्री के इक्वल नहीं होता टारगेट की वैल्यू, तो प्रोग्राम जो है वो लास्ट में चला जाएगा, मेन में बिल्कुल लास्ट में, और एग्जिट हो जाएगा। और अगर वो इक्वल होते हैं उसके लिए एफ ओपन फंक्शन को कॉल करता है, यानी कि फ्लैग डॉट टी एक्स टी को ओपन कर रहा होगा और उसका कंटेंट पढ़ के हमारे को यहाँ पे प्रिंट कर देता है। यानी कि अगर हमारे को फ्लैग प्रिंट करवाना है तो हमारे को इस टारगेट की वैल्यू, जो इस एड्रेस पे हमारा टारगेट है, उसकी वैल्यू हमारे को थ्री के इक्वल करवानी पड़ेगी, ठीक है। और ये format string vulnerability की मदद से, मतलब हमारे को बस आर्बिट्री राइट करना है, यानी कि राइट करना है एक एड्रेस पे format string vulnerability की मदद से थ्री हमारे को राइट करना है। अगर हमने थ्री राइट कर दिया, ठीक है, तो हमारे को यहाँ पे हमारा जो फ्लैग है वो प्रिंट हो जाएगा। तो इस चैलेंज में बिल्कुल सेम हम पिछले वाले की तरह ही करने वाले हैं, आर्बिट्री रीड और आर्बिट्री राइट ज़्यादा अलग नहीं है। जैसे उसमें हमने एक एड्रेस से फ्लैग को पढ़ा था, एक एड्रेस पे फ्लैग लिखा था, हमने पढ़ा था परसेंट एस की मदद से, है ना।
इसमें बिल्कुल सेम काम करते हैं, हमारे को एक एड्रेस पे लिखना है, बस परसेंट एस की जगह पे परसेंट एन का यूज लेंगे तो वो लिख देगा। परसेंट एस हमारे को रीड करने में हेल्प करता है, परसेंट एन राइट करने में हेल्प करता है। तो अगर आपने पिछली वीडियो देखी है तो आपको बहुत ईजिली क्लियर हो जाए, बिल्कुल सेम करने वाले हैं, ठीक है। बस राइट यहाँ पे हो जाता है परसेंट एन की मदद से, और उसमें वहाँ पे हम रीड कर रहे थे। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो देख लेना, तभी ये वीडियो क्लियर होने वाली है। तो जैसा उस वीडियो में करता है, सबसे पहले हमारे को हमारा ऑफसेट चाहिए कि हमारी जो वैल्यू हो स्टैक में कितने नंबर पर जा रही है, स्टैक में कहाँ जा रही है, है ना। वो फोर्टीन नंबर पे जा रही है, फिफ्टीन नंबर पे, तभी हम प्रिंटफ को बता पाएंगे कि हमारा एड्रेस फिफ्टीन नंबर पे है स्टैक में, वहां जाके राइट करो उस एड्रेस पे, है ना। तो हमारे को बताना पड़ेगा प्रिंटफ को कि हमारा जो एड्रेस हम लिख रहे हैं, जिस पे हमारे को लिखना है, वो स्टैक के अंदर हम कहाँ रख रहे हैं। तो उसके लिए हमारे को निकालना पड़ेगा कि हमारा एड्रेस स्टैक के अंदर कहाँ जा रहा है। तो उसके लिए हम सिंपल सा एक एक्सप्लॉइट लिख लेंगे जो हमारा काम ऑटोमेट कर देगा, हमारे को ढूंढ के दे देगा कि कहाँ पे हमारी वैल्यू जा रही है स्टैक के अंदर। तो जो दो लाइन मैं हर बार लिखता हूँ, मैंने लिख लिया, पॉन टूल्स को इंपोर्ट कर लिया है, शिबैंग लाइन लिख दिया। उसके बाद अब यहाँ पे अपना प्रोसेस जो है स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे बाइनरी का नाम है F M T write I O dot send line, payload को अपने सेंड करेंगे यहाँ पे हम अपने जो हमारी format string है, और उसके बाद I O dot receive all, जो भी हमारे को एड्रेसेस हो रहे हैं उनको रिसीव कर लो I O dot receive all की मदद से, और उसको प्रिंट भी करवा देंगे हम, प्रिंट, और उसके बाद आई ओ डॉट क्लोज बंद कर दो कनेक्शन, हमारा, हमारा जो प्रोसेस था वो पूरा हो गया, ठीक है। पेलोड हम यहाँ पे अभी लिखेंगे, क्या पेलोड होगा हमारा, तो वो लिख लेते हैं पेलोड इक्वल्स टू, ठीक है, format string दूंगा, और सेम पिछले बार की तरह इस बार भी यहाँ पे हम आठ ए देंगे, तो A A A A A A A A, ये पहचानने स्टैक के अंदर आसान होते हैं। जहाँ पे भी हमारे को दिखेगा hex four one four one four one, तो इसका मतलब स्टैक में वहाँ पे हमारी वैल्यू रखी है, इसलिए हम यहाँ पे दे रहे हैं, ये पहचानने बहुत आसान होते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम देंगे डॉट, ताकि जो ए ए ए है और हमारे जो एड्रेस स्टैक के अंदर से लीक होंगे, स्टैक की जो वैल्यूज लीक होंगी वो थोड़े से अलग से डिफ्रेंशिएट हो, नहीं भी दोगे तो इसके बिना भी काम चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे देंगे परसेंट, उसके बाद आई की आई जो आई की वैल्यू चेंज होती रहेगी, हम इसको लूप में रखने वाले हैं अभी, तो one two three four stack के अंदर से हम लीक कराते रहेंगे, one first value, second value, third value, और डॉलर पी है ना पॉइंटर फॉर्मेट में, जो पिछली बार कर रहा था बिल्कुल सेम वही सब कुछ कर रहे हैं हम। इसको बस लूप के अंदर डाल देते हैं, तो आई इन रेंज, ठीक है, और वन से लेके फिफ्टी तक बहुत होती है, इसके अंदर आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये समझ आ गया, मैंने इंडेंट भी कर दिया इसको। और साथ में एक चीज़ और याद रखना, हमारे को ये जो आई की वैल्यू ये भी प्रिंट करवानी है, ताकि हमारे को पता रहे। अगर मान लो मेरे को मिल गई फोर वन फोर वन, तो मुझे क्या पता वो कितने नंबर पे फोर वन प्रिंट हो रहा है, तो आई जितने नंबर पे होगा उतने पे वो प्रिंट हो रहा है। तो ये मैंने पिछले बार बताया था, context dot log underscore level equals to error, हमारे को सिर्फ एरर दो, बाकी कुछ मत लॉग करो। Python three exploit dot py enter मारते हैं, और इस बार भी खैर लंबा आउटपुट आएगा, लेकिन देखने लायक आएगा कि आप समझ तो सकते हो। एटलीस्ट फोर वन ढूंढो बस, इसके अंदर फोर वन फोर वन कहाँ मिलता है हमारे को, फोर वन ये अलग ही चमक जाते हैं फोर वन। इस बार इसका ऑफसेट है आठ, है ना, एट नंबर पे प्रिंट हो रहा है, यानी कि जो भी हम इनपुट डालेंगे वो एट नंबर पे स्टैक में जा रहा है। समझ गए इस बात को? बस अब तो बहुत काम आसान है हमारा यहाँ से। और अब हमारे को टारगेट का एड्रेस भी चाहिए जहाँ पे हमारे को राइट करना है, तो वो एन एम की मदद से मैं निकाल लूंगा यहाँ पे।
तो ये रहा हमारा टारगेट, इसका एड्रेस हम कॉपी कर लेते हैं जहाँ पे हमारे को राइट करनी है अपनी थ्री वैल्यू। अब इसको सही कर लेते हैं, ये रेंज लूप को हटा दो, इसका कोई काम नहीं है, अब हमारे लूप का इसका काम खत्म हो गया है। प्रोसेस को स्टार्ट करना है, ये तो ऐसे ही रहेगा। पेलोड भी हमारे को बनाना है, I O dot send line भी हमारे को करना है, प्रिंट हमारे को नहीं करना, प्रिंट को हटा देते हैं, क्लोज भी हमारे को नहीं करना, इसको भी हटा देते हैं और यहाँ पे आई ओ डॉट इंटरैक्टिव दे देते हैं। बस इतनी ही लाइन का एक्सप्लॉइट होगा, सोचो छोटा सा। आप इससे बहुत खतरनाक जीओटी ओवरराइट अटैक कर सकते हो, जो कि हम अगले वीडियो में देखने वाले हैं। तो बहुत ईजी है, सिर्फ इतनी इतनी लाइन का कोड होता है और हमारा काम हो जाता है, ठीक है। तो अब इस पेलोड को हम चेंज कर लेते हैं यहाँ पे। तो हमारा पेलोड क्या होगा इस बार, परसेंट नाइन डॉलर एन, ठीक है। यानी कि मैं इसको क्या कह रहा हूँ, नाइन्थ नंबर पे जो एड्रेस लिखा है उस पर राइट करो एन की मदद से। नाइन्थ आप समझ गए होंगे क्यों, क्योंकि जो हम इनपुट लिख रहे हैं वो एट्थ नंबर पे जा रहा है, है ना। तो यहीं पे आप देखोगे सबसे पहले तो ये भी इनपुट जाएगा, तो जो हम एड्रेस देंगे वो अगली आठ बाइट्स पे जाएगा। तो उस एड्रेस को पैक कर देते हैं। अभी ये आठ बाइट्स नहीं हुई है, है ना। अभी हम बात करते हैं क्या रह रहा है यहाँ पे। तो हम देखते हैं ये जो है ये कितनी बाइट्स हो गई, चार बाइट्स हुई हैं खाली, दिख रहा है, ये चार बाइट्स हुई हैं खाली। अब परसेंट एन कैसे काम करता है याद करो, मैंने आप लोगों को बताया था format string जिसमें इंट्रोडक्शन दिया था format string Vulnerability में, परसेंट एन को कैसे बताते हैं कि हम कितनी वैल्यू लिखनी है। परसेंट एन काम करता है कि जितनी वैल्यू परसेंट से पहले लिखी होंगी, जितने भी बाइट्स लिखे होंगे परसेंट से पहले, उतनी वैल्यू वो लिख देता है उस एड्रेस पे। तो अगर मैं यहाँ पे लिख दूं ए बी सी, तो परसेंट से पहले कितनी वैल्यू लिखी है मैंने, ए बी सी तीन। तो ये क्या काम करेगा, परसेंट से पहले काउंट करेगा कितनी बाइट्स लिखी है हमने, हमने तीन लिखी है ए बी सी, तीन उठा के ये इस एड्रेस पे लिख देगा। हमने इसको बोला नाइन्थ नंबर पे जो वैल्यू है उस पर लिख देगा जाके, जो कि हमारे टारगेट की वैल्यू है, ठीक है। अब हमारे को इनको आठ बाइट्स कराना है, तो ये आप गिन सकते हो, ये आठ नहीं हुए तो हमारे को इसके बाद यहाँ एक डी दे देते हैं, ठीक है। पहले मत दे देना ए बी सी डी मत कर देना, उसका मतलब हो जाएगा आप चार लिखना चाह रहे हो यहाँ पे, लेकिन हमारे को सिर्फ थ्री लिखना है, टारगेट को थ्री चाहिए तभी वो आगे बढ़ेगा, है ना। ना उसको चार चाहिए ना दो चाहिए, उसको सिर्फ तीन चाहिए, इसलिए हम ए बी सी लिख रहे हैं। उसके बाद हम कह रहे हैं कि जो भी लेंथ हुई है ए बी सी की वो उठा के इस एड्रेस पर लिख दो। और क्योंकि हमारे को इनको आठ बाइट का पूरा करना है ताकि ये जो एड्रेस है ये पूरा की पूरा अगली आठ बाइट में जाए, ठीक है, इसकी एक बाइट इधर शिफ्ट होकर ना आ जाए, इसलिए इनको आठ बाइट बनाने के लिए हमने यहाँ पे डी लगा दिया लास्ट में। आप कुछ भी लिख सकते हो, डी मैंने ऐसे ही लिख दिया है। समझ गए इस बात को ये कैसे काम कर रहा है। और अगर आपको पिछले बार वाले एरर से बचना है तो यहाँ पे इसको बाइट्स कर देना, क्योंकि ये स्ट्रिंग और ये बाइट्स होती हैं और ये स्ट्रिंग होगी तो ये प्लस नहीं होगा, हमारे को इसको बाइट्स में कन्वर्ट करना है।
तो अपने एक्सप्लॉइट को रन करके देखते हैं, python three exploit dot py enter मारते हैं और हमारा जो आ गया है वैल्यू ऑफ टारगेट हमने चेंज करके थ्री कर दी है और हमारा जो फ्लैग है वो हमारे को प्रिंट हो गया है, flag write where you want to, ठीक है। तो ऐसे हम आर्बिट्री राइट कर सकते हैं with the help of format string. आप जहाँ पे भी जो मर्जी जाओ वो सब लिख सकते हो। तो हम देखने वाले हैं कि ये कितना खतरनाक हो सकता है, मतलब इस राइट प्रिमिटिव से हम क्या काम कर सकते हैं वो हम अगली वीडियो में देखने वाले हैं, कितना खतरनाक ये जा सकता है।
सो आई होप सो आपको format string Vulnerability की मदद से आर्बिट्री राइट समझ आया हो। So please like the video, subscribe the channel, thank you and goodbye.